हे गाइस, देखो एक छोटी सी कंपनी है जिसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आया है। साथ में जब कंपनी का रिज़ल्ट अच्छा आया है, कंपनी ने बहुत बड़ा प्रॉफिट किया है, तो कंपनी ने बहुत बड़ा डिविडेंड भी अनाउंस किया है, जो कि शेयर होल्डर्स को बहुत अच्छा फ़ायदा भी होगा। देखो Dividend मतलब समझो कि एक पैसिव इनकम हो जाता है, जिसके लिए आपको कुछ करना नहीं पड़ता, वो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में आते रहते हैं। और लंबे समय में जब मान लेते हैं कि पाँच साल बाद, दस साल बाद अगर आप चेक करते हो तो आपके पास जो डिविडेंड का अमाउंट होता है ना, वो एक सैलरी टाइप में हो जाता है। मतलब एक फिक्स रिटर्न निकाल के देने वाला, जैसे कि अगर आपने एफडी कराया है तो पाँच परसेंट मिलता है, छः परसेंट मिलता है, उसी तरीके से कि आपको डिविडेंड आपको फील होना स्टार्ट हो जाएगा पाँच से दस सालों के बाद, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म में ही अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी बहुत सारी कंपनी ऐसी होती है जिसको जब बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाता है तो कंपनी बहुत बड़ा डिविडेंड दे देती है। तो पहले तो आ, मैं आपको नंबर्स में भी बताऊंगा, लेकिन चार्ट में दिखा देता हूं ताकि आपको अंदर से फील होना स्टार्ट हो जाएगा कि हाँ, कंपनी ने वाकई में काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिया है। ये देख सकते हो इनकम स्टेटमेंट हम देखेंगे क्वार्टरली, एनुअली तो हम चेक कर नहीं रहे हैं, हम क्वार्टरली चेक करेंगे। जब क्वार्टरली चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है रेवेन्यू बताया जाता है और नेट इनकम बताया जाता है। यह आपको बताया जा रहा जून टू से और टू तक आपको बताया जा रहा। तो अभी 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 का जो देखने को मिला यहाँ पर, तो जून में जो भी प्रॉफिट हुआ था वो सबसे हाई था, सबसे हाई था। यहाँ पर देख लीजिए सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे और मतलब कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी किया था। अब अब बारी आती है सितंबर की, मतलब जून में जितना प्रॉफिट किया हुआ कंपनी उनसे कई कई गुना ज़्यादा होना चाहिए। तो ये देखिए, ये है जून का, हमने क्या देखा, जून और जून का देखा। और तो अभी यहाँ पर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट जो चार्ट दिख रहा था 457 करोड़ का, लेकिन इस बार कंपनी ने कितना प्रॉफिट किया है सितंबर से, सितंबर तो सितंबर में कंपनी ने देख लीजिए 769 करोड़ का प्रॉफिट किया है। मतलब पिछले क्वार्टर में तो कंपनी का जो रिजल्ट था, इसको रिजल्ट बोलते हैं, और इस क्वार्टर में जो कंपनी ने रिजल्ट दिया ये और भी बड़ा धमाका था। आपको मैंने आपको दिखाया ना, मतलब सारे क्वार्टर से, सारे क्वार्टर से मतलब अगर आप चेक करोगे, मतलब यहाँ से यहाँ से तो सबसे ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट इधर ही हुआ था, हुआ था कि नहीं। और ये जो रिकॉर्ड था यहाँ पर भी आज के डेट में ये तोड़ता हुआ नजर आ गया। तो अब हम जनरली रिकॉर्ड देख लेते हैं जो कि क्वार्टर एंड क्वार्टर हम देखते हैं। तो हम देखेंगे आप सितंबर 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 के हिसाब से देखेंगे कि पिछले साल से इस साल में कितना ज़्यादा जो है कंपनी ने अपने आप को इम्प्रूव किया है। तो पहले पिछले साल के सेम क्वार्टर में 223 करोड़ का ही प्रॉफिट था और इस साल में कंपनी देख लीजिए 769 करोड़, ऑलमोस्ट हम बोल सकते हैं कि मतलब 770 करोड़, और पहले यहाँ पर केवल 223 करोड़ है। मतलब कंपनी ने बहुत ही अच्छा रिटर्न और ये दिया है, रिजल्ट दिया है। और कंपनी का जो ईपीएस था वो फिफ्टीन रुपीज़ से देख लीजिए फिफ्टी रुपीज़ हो गया, फिफ्टी थ्री रुपीज़ हो गया। मतलब परसेंटेज में केवल आप देख लो कितने परसेंट का जंप देखने को मिला है, बहुत शानदार। और ऊपर से कंपनी ने जो डिविडेंड अनाउंस किया ना, वो भी बहुत ही तगड़ा डिविडेंड है। सबसे बड़ी चीज़ है कि मिड कैप छोटी छोटी कंपनी है, ये सब मिड कैप कंपनी है, जिसने देखिए सेवन पॉइंट टू ज़ीरो पर शेयर इसने Dividend का भी ऐलान किया है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 244 परसेंट तक का जंप देखने को मिला, जो कि क्वार्टर टू है। बहुत शानदार इस कंपनी का नाम अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी लिखा होगा ग्रेट ईस्टर्न शिपिंग कंपनी आपको देखने को मिला। देख लीजिए, मिड कैप कंपनी है, बहुत शानदार कंपनी है। ये क्वार्टर रिजल्ट पूरा यहाँ पर आपको एक्सप्लेन किया गया। तो मैंने आपको सिंपल ग्राफ में दिखाने की कोशिश की ताकि आप देखो क्या होता है, इमेज लोग ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाते हैं। उसके बाद नंबर दिखा दूंगा तो आप समझ जाओगे। तो ये है वो स्टॉक, पिछले छः महीने का रिटर्न देख लीजिए, 52% तक का रिटर्न है। पिछले एक साल से 79% तक का रिटर्न है। मतलब कंपनी अभी जो देखोगे तो ऑल टाइम हाई पे आके खड़ा है। यहाँ पर देखोगे तो ऑल टाइम हाई पे ये जो रिकॉर्ड था इसको भी कंपनी ने तोड़ ही दिया। और नीचे से बहुत लंबे समय से स्टॉक जो है कंसोलिडेट पे कंसोलिडेट किया जा रहा था। कंपनी ने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है और कंपनी एक नया रिकॉर्ड भी बना सकता है। तो याद रखिए ये जो कंपनी है बहुत छोटे छोटे स्टॉक है। देखिए कभी-कभी हो सकता है कि आपको मतलब जो है पाँच दस सालों तक आपको इंतजार करना पड़ जाए। कभी जब गिरावट देखने को मिलता है तो बहुत तेज़ी से गिरावट देखने को मिल-, मिलता है। ये देखिए गिरावट, या यहाँ पर अगर आप गिरावट को नोटिस करना चाहते हैं तो स्मॉल कैप मिड कैप में भी बहुत अच्छे स्टॉक हैं, तो आप उनको ढूंढ के आइडेंटिफाई करके निकालिए। अगर नहीं कर सकते तो अगर आप कोई भी स्टॉक खरीदते हैं तो उसे आपको जो है कम से कम पाँच से दस साल तक आपको होल्ड रखना पड़ेगा, ऐसा होता है। बहुत सारे टहलना सोल्यूशन देखिए, जब नाइन्टी परसेंट गिर चुका था उसके बाद जब दौड़ना स्टार्ट किया तो फिफ्टी थाउजेंड परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया है। इनका दो बिजनेस है जो बहुत अच्छी तरीके से चलता है, शिपिंग एंड ऑयल ड्रिलिंग। तो यहाँ पर देख सकते हो शिपिंग से 81% तक का रेवेन्यू जनरेट करते हैं और वो जो ऑफशोर वगैरह आता है जिसे नाइन्टी, नाइनटीन परसेंट तक का जो है रेवेन्यू जनरेट कर लेते हैं। तो ये कंपनी यहाँ पर आपको अपने कैपेसिटी बता रही है, कितने टैंकर हैं, वेसल्स वगैरह हैं और कितने यहाँ पर मतलब जो एक नाइन फिफ्टी मिलियन देख सकते हैं डॉलर आपको बताया जा रहा है, ठीक है, कंपनी। तो ये आपको बताया जा रहा कंपनी अपने बारे में डेटा बता रही है, ग्लोबल रेपुटेशन और ख़ुद का एक्सपीरियंस और इनके, इनका लाइफ कितने, अ, कितने साल तक का होता है, क्योंकि इंपोर्ट एक्सपोर्ट में भी ये सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा जो है ज़रूरी पड़ता है और ये एक जो है बहुत बड़े लेवल में काम करते हैं ये सारी चीज़ें। तो आ-, आजकल के डेट में देखोगे तो हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिए हैं Market में। तो आप जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हो उतना ज़्यादा क्या होता है, ये सारी चीज़ों का मदद लेनी पड़ती है। सेफ्टी क्वालिटी, ह्यूमन रिसोर्स, ये सभी चीज़ का जो है कंपनी ध्यान रखती है। बाकी जो प्रॉफिट है वो तो आप देख ही रहे हो, प्रमोटर्स के पास भी जो है थोड़ी अच्छी हिस्सेदारी है और बाकी जो है पब्लिक के पास है फॉरेन डोमेस्टिक वाले का आ, ये देखने को मिलेगा, एक्सपोजर देखने को मिलेगा। अब जैसे मैं आपको रिजल्ट की बात बताता हूँ, ये है, ये बड़े बड़े और अच्छे अच्छे कंपनी है, लेकिन इसका रिजल्ट जो है ख़राब आया है, बिल्कुल अच्छा नहीं आया है, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर ये कंपनी का रिजल्ट ख़राब आया, एक बार आप इसका बैलेंस शीट देख लोगे तो वो आपको अच्छा लगेगा। नीचे मैं आपको दिखाता हूँ, देखो बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में आप जब क्लिक करोगे एनुअली अगर आप देखना चाहोगे तो कंपनी के पास ये जो लाइबिलिटी नाम की जो चीज़ होती है और ये असेट होता है, तो लाइबिलिटी कंपनी का हर साल घटता जा रहा है। ये देखिए, ये बैलेंस शीट में आपको पता चला। तो ये जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है ये असेट है, कंपनी का असेट, जो कि बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हो रहा। लेकिन जो कंपनी का ये देखिए लाइबिलिटी है, तो कंपनी का जो लाइबिलिटी है हर साल कम होता जा रहा और अब तो एग्जैक्ट अगर आप देखोगे तो आधा से भी कम हो चुका है। मतलब पहले देख लीजिए ये कंपनी का वैल्यू अगर सौ रुपये था तो मतलब सेवेंटी रुपीज़ जो है कंपनी लाइबिलिटी लेके खड़ी थी, मतलब कहीं से पैसा बोरो लिया गया था, उधार था। अब कंपनी का वैल्यू अगर देखिएगा सौ रुपये है, अब कंपनी का वैल्यू सौ रुपये तो लाइबिलिटी केवल थर्टी रुपीज़ है। देखा आपने कि लाइबिलिटी कितना कम कर दिया कंपनी ने हर साल। हालांकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा लाइबिलिटी था यहाँ पर, जो कि ये कौन सा साल था, था भाई ये 2019, और 2019 से 2022 में कंपनी ने देखिए कितना ज़्यादा जो है अपने आप को इम्प्रूव किया। तो जब कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री हो जाएगी तो क्वार्टर रिजल्ट देखेगा कि और शानदार क्वार्टर रिजल्ट निकाल के देगा कंपनी। और देखिए यहाँ पर भी आपको बताया जा रहा असेट 24% इंक्रीज हुआ है और लाइबिलिटी 10% डिक्रीज हुआ। लाइबिलिटी इस बार इंक्रीज हुआ ही नहीं है, इस बार इंक्रीज हुआ ही नहीं है। हालांकि लाइबिलिटी अगर मान लेते हैं कि 24% इंक्रीज होता है तो बहुत सारे कंपनियों को मान लेते हैं, सॉरी असेट अगर 24% इंक्रीज होता है तो इसके साथ साथ लाइबिलिटी भी इंक्रीज होता है, चाहे 10%, 20% या 30%, साथ में वो भी इंक्रीज होता है, लेकिन ये डिक्रीज हुआ है, मतलब डबल बेनिफिट हुआ है यहाँ पर। तो इसलिए बता रहा हूँ कि जो छोटी छोटी कंपनी है उनकी बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ों को नोटिस किया करो। तो इसलिए बोल रहा हूँ दीपक नाइट्रेट ने अच्छा रिजल्ट नहीं दिया, इसका मतलब ये नहीं कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी है बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आईटीसी का ही रिजल्ट देख लीजिए कितने सालों तक मतलब ख़राब आ रहा था, लेकिन आज देखिए आईटीसी एक बहुत अच्छे और बड़े लेवल पे जा रहा। तो टेंशन ना लीजिए, कंपनी सेल्स कर रही है, ऐसा नहीं है कंपनी सेल्स नहीं कर रही है, कंपनी सेल्स कर रही है, बस बीच का जो चीज़ होता है उसको बोलते हैं मार्जिन। मार्जिन कंपनी सही तरीके से नहीं निकाल पा रही है, और जिस दिन कंपनी ने मार्जिन निकाल लिया मतलब समझो कि स्टॉक एक अच्छे खासे हायर लेवल में चला जाएगा। Market में बोल रहा हूँ twenty thousand, twenty two thousand के जाते जाते ये स्टॉक देखिएगा फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक चला जाएगा, हो सकता है सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तक भी चला जाए। तो कंपनी अच्छा है, बिल्कुल बुरा नहीं है, अच्छे स्टॉक है, लंबे समय तक होल्ड कीजिएगा। जैसे मैंने आपको इससे पहले वाला दिखाया कि देखिए पाँच दस साल रुकना पड़ा था, आज के डेट में वो हाई बना रहा। तो चलते हैं। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।